आज मैं आपको बताने वाली हूं भिंडी यानि की लेडिस फिंगर के बारे में फैंस लेडिस फिंगर एक प्रकार की सब्जी होती है वेजीटेबल में आता है ये और बहुत सारे लोग इसको बहुत ज्यादा खाना पसंद करते हैं क्योंकि ये बहुत ही अच्छी होती है भिंडी को कई तरीके से बनाया जाता है लेकिन आम तर पर इसकी सब्जी बनाई जाती है और सब्जी बनाने के भी कई तरीके होते हैं और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिश्ट होती है तो फ्रेंड्स यहां पर मैं बताने वाली हूं भिंडी के बहुत सारे ग इसके साथ ये B complex के जितने भी vitamins हैं ये सारे भिंदी में पाए जाते हैं vitamin A भिंदी में भरपूर मातर में पाए जाता है और पकाने के बाद भिंदी का vitamin A नश्ट नहीं होता है लेकिन भिंदी में जो vitamin C होता है वह उसको जब आप पकाते हैं तो वो नस्ट हो जाता है sporus iodine बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है जो आपके स्वास्त के लिए बहुत ज़्यादा फायदे मंद होता है फ्रेंज यदि आप भिंडी को उबाल कर या इसको भूंज कर अगर आप उसको भरते के रूप में खाते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत फायदे मंद होगा और उपर से आप उसमें नीबू का प्रियोग कर सकते हैं नीबू उसमें डाल सकते हैं तो यह और भी ज़्यादा शदिष्ट होगा साथ ही इसमें विटामिन C जो नस्ट हो जाता है वो भी पूरी मात्रा में मिल जाएगा फ्रेंस यदि आपको पेशाब में जलन हो रही है तो आप भिंडी का प्रियोग कर सकते हैं नीब भिंडी खा सकते हैं और यह आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदे मंद होगा भिंडी खाने के बाद आपकी जो परिशानी है वो दूर हो जाएगी फ्रेंस पैचिस अगर है आपको तो आप भिंडी का सेवन जरूर करें क्योंकि भिंडी खाने से आपको इसमें लाफ होगा यह आपकी आतों की खराबी को दूर करता है और आपको बहुत ही लाफ पहुंचाता है अगली वीडियो में हम और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको बताते रहते हैं तो अगर आपको वारी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही राइड बिटन और फ्रेंड वैल के आइकन को अन कर लें ताकि जब भी हमें इस तरह की वीडियो आपके लिए करें तो उसकी नोटिफिकेशन सब सबसे पहले आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले दिखता है और फ्रेंड यह सब कुछ बिल्कुल फ्री है